बुलेट ट्रेन बुलेट ट्रेन है क्या क्या वाकई हमें इसकी जरुरत है और दुनिया के किन किन देशों में ये दोड़ती है तो आईए जानते हैं इन सवालों के जवाब बुलेट ट्रेन यानि वो ट्रेन जो गोली की रफतार से चले आमतार पर एक घंटे में 300 किलोमीटर या इससे ज्यादा की दूरी तै करें जापान के अलावा बुलेट ट्रेन सर्विस चीन, जर्मनी और फ्रांस में भी है इंडिया में बुलेट ट्रेन की संभावना का पता लगाने के लिए जापान इंटरनाशनल कॉर्पोरेशन एजेंसी यानि JICA को ये जिम्मेदारी सौपी गई थी एजेंसी ने इसी साल अपनी रपोर्ट सौपी जाइका ने रपोर्ट के शुरुआत के लिए मुंबई एहमदाबाद रूट को चुना कॉमर्शल कापिटल कही जाने वाली मुंबई और देश के पांचवे बड़े शहर एहमदाबाद के बीच करीब 500 किलोमेटर का हाइ स्पीड ट्रेन कॉरिडोर तैयार किया जाएगा यानि 7 घंटे का सफर महस 2 घंटे में इस रूट पर 12 स्टेशन बनाए जाएंगी ये प्रोजेक्ट 2024 तक पूरा होगा इस पर 98,805 करोड से जादा का खर्च आएगा ऐसे में बड़ा सवाल उठ रहा है कि सालाना करीब 1,00,000 करोड के बजट वाला इंडियन रिल भी इसे कैसे उठाएगा जापान इस खर्च में से कई 90,000 करोड का कर्ज देने को तयार है वो भी 0.1 के बहुत ही किफाईदी रेट पर आमतोर पर जापान कर्ज 25 साल के लिए देता है लेकिन भारत को इसके मियाद 50 साल हो सकती है जानकार जापान की दर्यादिली के पीछे चीन से कॉम्पेटीशन को मान रहे हैं हाला कि बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट पर चीन भी काम करना चाहता था लेहाजा चीन को पच्छाडने के लिए जापान ये रियायत दे रहा है हाला कि हकीकत में बुलेट ट्रेन को ट्रैक पर आने में रोडे भी बहुत है झाल कि रहे हैं